इसके पक्ष में है, तर आपके सक्त खिलाप है, इसलिए इस सब चीज का ध्यान रखिए, और आप लोग तो मान लिजे कि नए हैं, हम लोग का रिस्ता आज का नहीं है, बहुत पुराना रिस्ता है, हम लोग सोशलिस्ट हैं, कॉम्मिनिस्ट हैं, सब का रिस्ता कितना है, हम आपको ऐसे ही बता दें, जब हम पार्डियामेंट का चुनाव ररते थे, अब पार्टिया साथ नहीं थी, फिर भी सारे CPI, CPM के लोग हमको मदद करते थे, इतना ज्यादा हमारा संबत है आज का ही, पैसले किर्पा करके हाथ दोंके प्रार्था करेंगे, कभी गलत चीछ पर तक कभी जो पुराना संबंद है, इसलिए इस बात का ख्याल रखिये, जो हम लोग कह रहे हैं, मतलब सराप के खिलाफ है, और कोई गलत सराप, गंदा सराप पी करके मर जाए, तो उसके प्रती कोई सिंपैथी नहीं होना चाहिए, बलकि इसका और प्रशार करना चाहिए, तो गरिब तपके में जाके कहना चाहिए, इस तरह से मत काम करो, तुमको काम करने के लिए सरकार मदद देना चाहरी है, मदद लो, आगे बढ़ो, ये सब करिएगा तो बहुत अच्छा होगा, हम तो इन्नों को भी कह रहे हैं, लेकिन मानिये, एक सदस ने भी कहा, इसलिए हम कड़ाओ के बोले, तब बाकी ते समुच्छा को भी है, इसलिए हम इसलिए इसलिए मेरी बात को मानिये, यही हम आग्रह करेंगे, मानिये सदस गा, आज सुक्रवार है, इसलिए अब सभा की कारजवाही दो बजे दिन तक के लिए अस्थागित की जाती है तो बिहार विदान सभा में सदन की कारवाही दो बजे तक लिए स्थागित कर दी गई है, लिकने से पहले आपने सुना कि नितेश कुमार ने एक बार फिर से कहा कि अगर आप शराब पीएंगे तो आप मरेंगे और इसके लिए कोई सिंपैटी नहीं है यानि की साफ साफ नितेश कुमार पला जाड़ते हुए नजर आए प्रशासनी कमने की घरती की और साथ ही लापरवाही की और उन्हेंने पूरा जो ठीकरा है वो उन लोगों पर पोड़ दिया जिन लोगों ने शराब पी थी और कहा कि जो शराब पिता उसके साथ मेरी अगर आप जहरिली शराब पिएंगे तो आप मरेंगे इसमें फ्रिशासन कुछ नहीं कर सकता है और ऐसे ही हमने पहले भी देखा था जब विपक्ष ने सवाल नितीश कुमार से पूछे था तो अपना पला जाड़ते हुए ने पूरा का पूरा जो ठीकरा है वो शराब प जहरिली शराब पीओगे तो मरोगे इसके लिए कोई सानुबूती नहीं और ना ही प्रशासन की कोई जिम्मेदारी है क्या कहेंगे कि आप कई शराब बंदी के बाद जयरिली शराब का विकना इसने प्रशासन की कोई लापर भाही नहीं कि आपको आपके नाम पर करन दिखा जाएगा कि आप हत्या होने पर आप राजीती करते रहें कि पूरी तरह से निचीज कमार दोसिय है और उनका संत्र पूरा फेल है और निचीज कमार ही पूरे के मास्टर माइन है बिल्कुल बहुत बश्चुक्र आपका निची नविन जी हमसे ये बातशीत करने के लिए तो बीजेपी लगातार इस मुद्दे को लेकर के हमलावर है और विहाज सरकार से सवाल पूछ रही है कि और ये भी कह रही है कि ये भयंकर लापरवाही और इस पर जवाब इतीश कम कुमार को देना चाहिए और तब तक ये विरोध प्रदर्शन जारी रहेगा एक छोड़ी से ब्रेक के लिए रूखेंगे चल आउट रहे हैं तो ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं ज़ा बिहार शराप कांड की मोरवी हादिसे से तुन्डा बिहार के सीम नितीश कुमार ने किया है एक बार फिर से और ये भी कहा है कि जहरीली शराप से मौत पर कोई मौावजा नहीं दिया जाएगा क्योंकि ये जहरीली सराप का बोल रहा है जरा बताईए बिहार में जहरीली सराप से पीने वालों की संख्या जब सराप बंदी लागू नहीं था तब भी और आज भी उसकी संख्या कम है आज दूसरी जगा खूब जहरीली सराप जहां सराप बंदी लागू नहीं है वहां अब बात यह है कि यहाँ जहली सराप भीके मरा तो हम लोग से इसका खूद परचार कर रहे हैं कि पीओगे मरोगे आप उसी को दूसरे रूप में पता रहा है अज तब इस तरह से मरता है तो दूसरा देगा कहा नहीं छापते हो जब जब तो तुम क्यों खोले हुए हो बता वहाँ अजा सराप बंदी भी लागूं कि यह वहाँ का भी हाल है तो करते तो हैं नहीं अब इस बात करना आप सोच लीजिए अब तो हम आपको हम बता रहे हैं अब तो हम एक बार और फिर हर जगह जाकर कि हम कहेंगे कि अगर सर